हेलो सिविल इंजीनियर्स, आपका एक बार फिर से अपने channel perfect institute for civil the CivilkeGuruji में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों परफेक्ट इंस्टीट्यूट फॉर सिविल देता है अपने सभी स्टूडेंट को टेक्निकल सपोर्ट के साथ में टेक्निकल एंड प्रैक्टिकल स्किल्स भी। दोस्तों आज हम लेके आए हैं वो 10 क्वेश्चंस अगेन जो कि आपकी इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके competitive exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सिविल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आपसे इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। डेली 5 बजे हम लोग आपके सामने हाजिर होते हैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस को लेके जो कि आपको हेल्प करेंगे आने वाले कल में। दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। ये हमारा प्रयास अगर आपको पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि आने वाले टाइम पे भी आपको ऐसे ही क्वेश्चंस और दूसरे टॉपिक्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहे। दोस्तों चलते हैं बिना किसी देर के आज के क्वेश्चंस के ऊपर और देखते हैं आज हम लोग कैसे बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं। दोस्तों आज जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए हम लोग लेके आए हैं दोस्तों, और ये क्वेश्चंस दोस्तों आपको हेल्प करने वाले हैं आपके कल में। तो दोस्तों चलते हैं हमारे क्वेश्चंस के ऊपर जो कि सिविल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं आपके कल आने वाले टाइम पे। दोस्तों कैसे ये क्वेश्चंस आपको हेल्प करेंगे दोस्तों, चलते हैं दोस्तों। पहले जो है आज हम आपके लिए क्या क्वेश्चंस लेके आए हैं। हर रोज 5 बजे की तरह आज भी खेल खेल में करो इंटरव्यू और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी। तो दोस्तों today for first question is in a fifty in a day 50 cubic metre of a concrete is being placed, how many cube should be taken for the testing of concrete. मतलब एक दिन में अगर आप 50 क्यूबिक मीटर जो है कंक्रीट कर रहे हैं तो दोस्तों आपको कितने क्यूब जो हैं वो टेस्टिंग के लिए लेने पड़ेंगे। 3 नंबर्स क्यूब, 6, 8 या 15। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको इसका आंसर जो है दोस्तों पता होगा। नहीं पता है इस क्वेश्चन का आंसर तो हम आपकी हेल्प कर देते हैं दोस्तों। एक बार फिर भी अपने दिमाग पर जोर डालिए। In a day 50 cubic metre of concrete is being placed, how many cube should be taken for a testing purpose. देखिए दोस्तों जनरली क्या होता है, जो आपके, जो हमारा ट्रिम, जो हमारा मिक्सचर जो आता है साइड पे, उसके हिसाब से हमें क्यूब लेने होते हैं। लेकिन जब आपका कंक्रीट बहुत ज्यादा बल्क क्वांटिटी में होता है तो उसमें दोस्तों हम क्या करते हैं, 3 नंबर्स ऑफ क्यूब्स लेते हैं फॉर अ टेस्टिंग पर्पस के लिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट जो है दोस्तों, as per I S concrete mix are designed, mix are designed 3 grades, 5 grades, 7 grades and none of these. As per I S concrete mixes are designed grade 3 grades, 5 grades, 7 grade या नन ऑफ these. तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The answer is 7 grades of concrete जो है दोस्तों वो बनाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं दोस्तों।
The next question is कि दोस्तों purpose of reinforcement in pre stress concrete. Pre stress concrete में दोस्तों हमारा जो है दोस्तों क्या रीइंफोर्समेंट देने का पर्पस क्या होता है दोस्तों? रीइंफोर्समेंट देने का पर्पस क्या होता है दोस्तों? ऑप्शन है आपके पास में to provide adequate bond strength, to resist tensile strength, to impart initial compressive strength of concrete या नन ऑफ these. तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये इसका आंसर आपको पता होगा। क्वेश्चन एक बार दोबारा सुन लेते हैं। Purpose of reinforcement in pre stress concrete. Pre stress concrete में रीइंफोर्समेंट क्यों प्रोवाइड की जाती है दोस्तों? To provide adequate bond stress, to resist tensile strength, to impart to impart initial compressive strength in concrete या none of these. The right answer is to impart initial compressive strength जो है दोस्तों इन स्ट्रेस इन कंक्रीट के लिए हम जो है दोस्तों प्री रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं प्री स्ट्रेस कंक्रीट के अंदर। Next question is initial setting time of quick setting cement. देखिए दोस्तों सेट सीमेंट भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। आज हम बात कर रहे हैं initial setting time, initial setting time for quick setting cement. Quick जो जल्दी क्विक क्विक सेटिंग जो सीमेंट होता है उसमें इनिशियल सेटिंग टाइम कितना होता है? वन मिनट, फाइव मिनट्स, थ्री थर्टी मिनट्स या सिक्सटी मिनट। तो उम्मीद करते हैं आपको आंसर पता होगा। एक बार दोबारा से क्वेश्चन सुन लीजिए। Initial setting time of quick setting cement is one, five, thirty या सिक्सटी मिनट्स। तो right answer is five minutes. Five minute is the right answer. मतलब पांच मिनट के अंदर जो है दोस्तों क्विक जो है सेटिंग सीमेंट जो है वो सेटिंग होना स्टार्ट हो जाता है, इनिशियल सेटिंग उसकी हो जाती है। Next question is for today is low heat cement is use for. Low heat जो सीमेंट होता है दोस्तों उस वो कहाँ यूज होता है? अंडर वाटर स्ट्रक्चर के अंदर, थिक स्ट्रक्चर के अंदर, थिन स्ट्रक्चर के अंदर या प्री स्ट्रेस कंक्रीट वर्क्स के अंदर। दोस्तों अगर आप इन क्वेश्चनों के आंसर जानते हैं तो आपको आइडिया है, तो इस क्वेश्चन, इस जो हमारा जो कमेंट बॉक्स है वहां पर जो है दोस्तों क्वेश्चन नंबर लिखने के बाद उसका जो है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर लिख के और उसका आंसर जो है वो राइट कीजिए और देखिए दोस्तों आपका आंसर सही है कि नहीं है। देखिए दोस्तों ये आपको हेल्प करेगा कल इंटरव्यू या आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। डेफिनेटली दस में से एक क्वेश्चन भी अगर आपका आ गया तो सोच लीजिए आपका एक नंबर तो क्लियर हो गया। 365 डेज में 10 क्वेश्चन अगर आप करते हैं तो 3650 क्वेश्चंस आपके रेडी होते हैं दोस्तों पूरे साल भर में। तो it's not a small deal, एक बहुत बड़ा डील है, बहुत बड़ी आपको हम लोगों का प्रयास है कि आपके माइंड में ऐसे क्वेश्चन डाले जाएं, आपकी नॉलेज में ऐसे क्वेश्चन डाले जाएं जो आपको कल हेल्प करें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में काम करने में। Next question is which is the vibrator is generally used in concrete works. Concrete works में जनरली किस टाइप का वाइब्रेटर यूज होता है? Options are surface vibrator, screen vibrator, needle vibrator और नन ऑफ these. आपने डेफिनेटली कंक्रीट टेक्नोलॉजी के अंदर ये क्वेश्चन पढ़ा होगा, ये आंसर पढ़ा होगा, नहीं पता है तो आ, बता देते हैं आपकी नॉलेज के लिए। Needle vibrator are used for जो है generally used for कंक्रीट वर्क्स के लिए। ठीक है दोस्तों, आज दोस्तों perfect institute for civil world का सबसे most affordable three life line life changing जो है दोस्तों कोर्स करवा रहा है। Course fees start from three double nine, live interacting interesting classes की क्लासेस होती हैं दोस्तों, और वीडियो रिकॉर्डेड क्लासेस नहीं होती हैं दोस्तों। Fresher civil engineers, working engineers, freelance contractor and consultant can learn these courses and change his life and achieve whatever he want to learn, achieve in his life के अंदर जो अचीव करना चाहते हैं दोस्तों। इंडिया और गल्फ के पैटर्न के हिसाब से आपको सिखाते हैं और क्वांटिटी सर्वे जिसमें कि एस्टिमेशन, बिलिंग, टेंडरिंग तीनों ही चीजें आपको सिखाई जा रही हैं विद ऑटो कैड एंड एक्सेल की हेल्प से। ये एड ऑन कोर्सेज हैं दोस्तों जो आपको perfect institute for civil engineers सिखा रहा है इंडिया की लोएस्ट कोर्स फीस के अंदर, जो कि है थ्री डबल नाइन, तीन सौ निन्यानवे रुपए में आप अपने घर बैठे अपने जॉब के साथ में कंटिन्यू करते हुए क्लासेस को सीख सकते हैं। क्वांटिटी सर्वे इंडिया और गल्फ के पैटर्न के हिसाब से मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए में दोस्तों। और ये जो है दोस्तों ये लाइव क्लासेस होती है रात को नौ बजे से हमारे स्टूडेंट्स के लिए हम ये क्लासेस कंडक्ट करते हैं। और दोस्तों आप दूसरा कोर्स जो है इंटीरियर फिट आउट के हिसाब से quantity surveying, electrical, HVAC, plumbing, fire fighting, retrofitting, metro projects की क्वांटिटी सर्वेइंग भी आप सीख सकते हैं। और इसके लिए आपको पे करना है जस्ट नौ सौ निन्यानवे रुपए। ऑटो कैड एक्सेल भी इसमें है, लैंड सर्वे में ऑटो लेवल टोटल स्टेशन है दोस्तों, software code planning, AP code और रिबार इसमें है, क्यूक्यूसी के lab test, planning software, designing software, geo technical और इंटरनेशनल लेवल का जॉब असिस्टेंस भी इसमें आप परफेक्ट इंस्टीट्यूट फॉर सिविल आपको प्रोवाइड कर रहा है। ऑनलाइन अगर आप ये सिक्सटी डेज की क्लासेस अवेल करते हैं तो कोर्स फीस नौ सौ निन्यानवे रुपए। अगर आप ऑफलाइन कोर्स ज्वाइन करते हैं तो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आप ये सब कुछ सीख सकते हैं दोस्तों हमारी परफेक्ट इंस्टीट्यूट फॉर सीनियर्स के ऑनलाइन एंड ऑफलाइन क्लासेस के अंदर। चार हजार नौ सौ निन्यानवे में परफेक्ट इंस्टीट्यूट फॉर सीनियर्स आपको सिखा रहा है auto level total station, data transfer and ISO training certificate के साथ में तीनों ही कोर्स के अंदर आपको आईएसओ ट्रेनिंग सर्टिफिकेट दिया जाता है। अगर आप चाहते हैं central government authorise training certificate तो वो भी पॉसिबल है perfect institute for seniors NSDC skill India training centre. तो दोस्तों और भी बहुत सारे सर्टिफिकेशन हमारे पास है, वो अगर आप लेना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं eight double four seven nine three six zero eight seven पे। और दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is for today is in order to have segregation in concrete is dropping height should not be less than what? 25 centimeter, 75 centimeter, 100 centimeter and 150 centimeter. Question एक बार दोबारा सुन लीजिए। In order to have segregation in concrete, dropping height, dropping height should not be less than. Segregation क्या होता है दोस्तों? कंक्रीट में सेग्रीगेशन होता है जब सीमेंट जो है, सीमेंट सैंड और एग्रीगेट जो है वो दोनों फाइन सैंड्स जो है अलग अलग होना शुरू हो जाते हैं, उसको कहा जाता है सेग्रीगेशन। मीन्स सारे जो पार्टिकल्स है वो अलग अलग होना शुरू हो जाते हैं, उसको कहते हैं सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन ड्रॉपिंग हाइट कितने से कम नहीं होनी चाहिए दोस्तों? राइट आंसर इज 100 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए और 1.5 मीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो right answer are these for this question. Next question is for finding compressive strength of concrete the minimum numbers of cube is required. कितने होना चाहिए? To find the compressive strength, compressive strength of concrete, minimum numbers of cubes required how many? 3 numbers, 6 numbers, 8, 9 numbers and 12 number. How many cubes we take to find the compressive strength? आपने तो क्यूब टेस्ट के बारे में पढ़ा होगा दोस्तों, कितने लिए जाते हैं दोस्तों?
To find compressive strength of concrete is minimum numbers of cubes are required, three numbers. Three numbers of cubes are required to find compressive strength of concrete. Next question is the slump concrete to be transport by belt, conveyor belt, by conveyor belt should be, कितना होना चाहिए स्लम्प ऑफ कंक्रीट, कितना होना चाहिए 25 टू 50 या 110 टू 20, 50 टू 60 या 50 टू 60 या 80 टू 100, कितना होना चाहिए दोस्तों? आप जरा अनुमान लगाइए। The compress the slump the slump of concrete to be transport by conveyor belt should be कितना होना चाहिए दोस्तों? अगर आपको नहीं पता है तो एक बार गेस कर लेते हैं कितना होना चाहिए दोस्तों, गेस कर लीजिए कितना होना चाहिए। बिटवीन 50 टू 60 होना चाहिए the slump of concrete by transport transported by conveyor belt के थ्रू। अगर आप उसको जो कर रहे हो, जो ट्रांसपोर्ट कर रहे हो एक जगह से दूसरी जगह, तो 50 टू 60 के बीच में जो है आपकी स्लम्प कंक्रीट की वैल्यूज होनी चाहिए। Last question for today is and very important question, cement use for the construction of dock harbour is, dock and harbour, dock and harbour मतलब जो सी पोर्ट्स हम लोग बनाते हैं वहां पर डॉक एंड हार्बर्स होते हैं, उस टाइप वहां पर जो है कंक्रीट किस जो सीमेंट है दोस्तों वो किस टाइप का यूज किया जाता है for construction purpose. Options are sulphate resistant Portland cement, rapid hardening cement, air entering cement या स्लैब सीमेंट। कौन सा दोस्तों जो है दोस्तों आप जो है सीमेंट यूज करते हैं for construction of dock and harbours. Dock and harbours पे जो है दोस्तों सल्फेट रेजिस्टेंट पोर्टलैंड सीमेंट जो है दोस्तों वो यूज किया जाता है फॉर कंस्ट्रक्शन पर्पस के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये जो क्वेश्चंस हैं आपको समझ में आए होंगे और आपको ये जो जो क्वेश्चंस है दोस्तों ये आपको जो है हेल्प करेंगे, डेफिनेटली हेल्प करेंगे आपको कल इंटरव्यू में जाने के काम, इंटरव्यूज में या आपके जो क्वेश्चंस होंगे दोस्तों वहां पर जो आप जाएंगे तो वहां पर ये आपको डेफिनेटली जो है दोस्तों ये आपको हेल्प करने वाले हैं फॉर योर इंटरव्यू और जॉब पर्पस, जॉब जो इंटरव्यू होंगे या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन में। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही है 10 क्वेश्चन हर रोज हर शाम 5 बजे हम आपके लिए प्रिपेयर करके लाते हैं, which are very important for you guys to change your life in construction industry. Thank you friends, thanks for watching this video, have a good day. जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।